हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो हमारे केतु के प्रभाव के ऊपर, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। 10 नवंबर से केतु उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में प्रवेश कर चुका है। इस नक्षत्र के स्वामी ग्रहों के राजा सूर्यदेव हैं। दोनों को एक दूसरे का शत्रु माना जाता है। इस नक्षत्र गोचर का बुरा प्रभाव कई राशियों पर पड़ेगा। उनके जीवन में मुश्किलें बढ़ सकती हैं। आइए जानें किन राशि वाले लोगों के लिए केतु का नक्षत्र गोचर मुश्किलें बढ़ा सकता है। तो इसमें सबसे पहले है मेष राशि। मेष राशि के जातकों पर भी केतु नक्षत्र गोचर का बुरा प्रभाव पड़ेगा। धन से जुड़ी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। कैरियर को लेकर टेंशन बढ़ सकती है। कारोबार में भी नुकसान होगा। छात्रों का भी इस दौरान पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। परीक्षा में कम अंक आ सकते हैं। लव लाइफ और मैरिड लाइफ के लिए यह समय शुभ नहीं रहेगा। सेहत का खास ख्याल रखने की ज़रूरत है। अगली राशि है हमारी मीन राशि। मीन राशि के जातकों के लिए भी केतु का यह नक्षत्र गोचर मुश्किलें बढ़ाएगा। आय में कमी आएगी, कारोबार में भी नुकसान होगा। धन खर्च पर काबू रखने की ज़रूरत है, वरना आर्थिक समस्याएं हो सकती हैं। छात्रों को इस दौरान अधिक मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी। प्रेमियों के लिए भी यह समय शुभ नहीं रहेगा। स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के कारण धन खर्च बढ़ेगा। अगली राशि है हमारी सिंह राशि। सिंह राशियों के जातकों के लिए केतु का नक्षत्र परिवर्तन शुभ नहीं रहेगा। मानसिक तनाव बढ़ सकता है। धन हानि होने की संभावनाएं हैं। कैरियर में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। कार्य क्षेत्र में सहकर्मी और बॉस के साथ संबंध बुरे हो सकते हैं। कर्ज में वृद्धि हो सकती है। परिवार में लड़ाई झगड़े बढ़ सकते हैं। किसी को उधार देने या निवेश करने से बचें। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी एक छोटी सी वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर नए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks friends.